नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज हम बनाएँगे दो केलों से हेल्दी और टेस्टी रेसिपी। तो चलिए बनाते हैं दो केलों के साथ healthy recipe. ये मैंने दो केले लिए हैं, आप चाहे इससे ज़्यादा पके हुए हैं वो भी ले सकते हैं या थोड़े इससे कम पके हुए हैं वो भी ले सकते हैं। इस तरीके से आपने केला लेना है और इसे छील कर इनके पीसीज काट लें। इस तरीके से इसके गोल गोल पीसीज काट लीजिए दोनों केलों के। अब लेते हैं दोस्तों एक बाउल। बाउल में हम डालेंगे, इसके ऊपर छलनी रख लेते हैं पहले, इसमें डालेंगे एक कप मैदा और वन फोर्थ कप इसमें शुगर पाउडर डालेंगे। अब दोस्तों इसमें डाल लेते हैं दो चम्मच वनीला फ्लेवर के, या फिर आपके पास कस्टर्ड पाउडर हो वो भी आप ले सकते हैं। मैंने वनीला पाउडर लिया है ताकि जो हमारी रेसिपी बने बहुत ही टेस्टी बने। अब इसमें डालेंगे दोस्तों एक बड़ा चम्मच इस तरह से बेकिंग पाउडर और एक छोटा चम्मच बेकिंग सोडा। जो बेकिंग सोडा डलेगा वो बेकिंग पाउडर की आधी मात्रा होनी चाहिए। तो इस तरीके से हमने दोनों चीज़ें इसमें डाल ली हैं, बेकिंग पाउडर भी और बेकिंग सोडा भी। इसको हम छान लेते हैं। छान कर दोस्तों आपने इसको मिक्स करना है आपस में ताकि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। दूध आपने दो तिहाई कप डालना है या फिर आप इतना डाल लें कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए दूध में। दूध मैंने उबला हुआ रूम टेम्परेचर पर लिया है। इसको अच्छे से मिक्स कर लें। विस्कर से मिक्स कर सकते हैं, अच्छे से मिक्स कर लेना है, फेंटना है। बस जितना अच्छा आप फेंटेंगे ना उतना ही बढ़िया आपका बैटर बनेगा और उतनी ही बढ़िया आपकी रेसिपी बनेगी। अब यहाँ पर ले लेते हैं एक एग, इस तरह से तोड़कर इसको फेंट लेते हैं। अच्छे से फेंट कर दोस्तों ये एग भी आपने बैटर में डालना है। अब दोस्तों इसमें डालना है आपने जितनी हमने शुगर ली थी ना उससे आधा आपने ऑयल डालना है। इसको मिक्स कर देते हैं, अच्छे से आपने फेंटना है इसको भी, मतलब सारा बैटर हमारा स्मूथ सा होना चाहिए। अब इसमें डालेंगे दोस्तों वनीला एसेंस के तीन से चार बूंदे आप डाल लें। ये दोस्तों सारी चीज़ें आपने मिक्स करनी है अच्छे से। मिक्स होने के बाद ही हमारा अगला प्रोसेस चलेगा। ये देखिए दोस्तों बैटर इस तरह का होना चाहिए, गाढ़ा बिल्कुल नहीं होना चाहिए, इस कंसिस्टेंसी का आपका बैटर होना चाहिए। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट स्टेप पर। दोस्तों अब आपने पैन को गर्म होने के लिए गैस पर रख देना है। गैस पर पैन रखने के बाद इसमें डाल लेते हैं दोस्तों दो चम्मच के करीब बटर। ये नॉन साल्टेड बटर है, वही आपने लेना है। तो नॉन साल्टेड बटर को हम इस तरह से पिघला लेते हैं। जैसे ही ये पिघलेगा ना, इसके बाद आपने इसमें डालना है शुगर। दो से तीन चम्मच आप शुगर डाल लें। शुगर को आपने मेल्ट करना है इस तरह से। ये जैसे ही मेल्ट हो जाए दोस्तों आपने अभी गैस को बिल्कुल सिम रखना है, या फिर मैं ये कहूँ सारी रेसिपी में आपने गैस को सिम ही रखना है। इसको पिघला लेते हैं। पिघलने के बाद दोस्तों आपने इसमें डालना है जो हमने बनाना लिया था ना, वो हम इसमें डाल लेते हैं। कटे हुए केलों को दोस्तों आपने पैन में इस तरह से डाल लेना है अच्छे से, और जो हमने बैटर बनाया है ना वो इसके ऊपर इस तरह से डाल लें। सारी जगह अच्छे से फैला दें जितना भी आपका बैटर है। तो ये मैंने डाल दिया है। आप दोस्तों इसको ना आपने 10 मिनट के लिए सिम गैस पर पकाना है। आप इसको ढक कर रख दें और सिम गैस पर इसको रख दें पकने के लिए। दोस्तों, इसको 10 मिनट बिल्कुल भी छेड़ना नहीं है। 10 मिनट के बाद ही दोस्तों आप इसका ढक्कन उठाकर देखेंगे कि आपकी रेसिपी तैयार हो गई है या नहीं। अब चलिए देखते हैं दोस्तों 10 मिनट के बाद मैं ढक्कन उठाकर आपको दिखा रही हूँ। ये अच्छे से ऊपर से सिक गया है। स्पैचुला से साइडें निकाल लें इसकी और एक प्लेट इसके ऊपर रख ले इस तरह से और इसको उल्टा कर दे पैन को। उल्टा करने के बाद ये जो हमारी रेसिपी है, यानी हमारा केक बना है ये बनाना वाला, इसको उल्टा कर देना है प्लेट में। ये देखिए दोस्तों, बहुत ही अच्छी तरीके से ये सिक गया है। अब क्या करेंगे, पैन में लगा लेते हैं वापस से, थोड़ा सा बटर लगा ले या फिर घी भी लगा सकते हैं आप। और इस पैन में ही इसको दूसरी साइड से नीचे करना है आपने, इस तरह से डाल देना है जैसे मैं डाल रही हूँ। इसको साइड सा कर दें। बड़े ही ध्यान से, सावधानी से आपने ये डालना है ताकि आपका केक टूटे नहीं। बहुत ही टेस्टी देखने में, बहुत ही सुंदर। अब दोस्तों आपने दोबारा से इसको ढककर पाँच मिनट के लिए पकाना है। ओनली पाँच मिनट में आपकी ये बन जाएगी रेसिपी। अब पाँच मिनट आपने दोबारा से इसको पकाना है। पाँच मिनट के बाद देखिए दोस्तों मैं आपको दिखा रही हूँ। वाह, देखिए कितना सुंदर लग रहा है देखने में ही। अब एक लेते हैं टूथपिक, उसकी सहायता से देख लेते हैं कि ये पूरा पका है या नहीं। तो ये लीजिए दोस्तों, मैंने इसमें घुसा कर देख रही हूँ मैं। हर तरफ से आप इसमें घुसा कर देख लीजिए, टूथपिक हर जगह से अच्छे से पक चुका है। बस अब आपने गैस को बंद कर देना है क्योंकि हमारा ये Banana cake बनकर इजी है पैन में। दोस्तों ये बहुत ही इजी रेसिपी है और हर कोई इसको बना सकता है और खाने में इतना ज़बरदस्त लगेगा ना कि आप मार्केट के सब केक वगैरह भूल जाएंगे। तो इस तरीके से आपने इसको निकाल लेना है या फिर इसी में आप इसके पीस कर लें, क्योंकि बड़ा है साइज में, कभी हम निकालने के चक्कर में लग जाएं और ये टूट जाए। तो इसी में आप पीस कर लें, आप मन चाहे पीसीस कर लें। तो ये लीजिए दोस्तों, मैं दिखा रही हूँ आपको एक एक पीस। वाह, देखिए कितना सुंदर लग रहा है, देखने में भी सुंदर लग रहा है और अच्छे से ये पक गया है। फ्लफी सा केक मेरा बनकर रेडी है। ये देखिए दोस्तों, मैं आपको दिखा रही हूँ करके, खाने में ज़बरदस्त और देखने में भी बहुत ही सुंदर। तो इस तरीके से दोस्तों आप भी घर में बनाना से केक बना सकते हैं। ये बनाना आप ज़्यादा पके हुए भी ले सकते हैं, जैसे कि हमारे घर में बनाना बच जाते हैं, कोई नहीं खाता उनको, तो उन बनाना से भी आप ये केक बना सकते हैं। दोस्तों इस केक को आप बच्चों को बनाकर ज़रूर खिलाएं। जैसे छोटी मोटी भूख बच्चों को लग रही है तो घर में आप इस केक को रेडी कर सकते हैं। बच्चों को ही नहीं दोस्तों, बड़ों को भी ये बहुत ही पसंद आने वाली है। एक बार इस तरीके से ये केक बनाकर जरूर देखना। इसमें कोई ओवन वगैरह की भी जरूरत आपको नहीं पड़ेगी। सीधा कढ़ाई में डालें और आपका जो केक है वो बनकर रेडी हो जाएगा। तो दोस्तों आपको हमारी ये रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट रेसिपी के साथ। धन्यवाद दोस्तों।